हेलो दोस्तों, नमस्कार। SmkC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का पहला वीडियो जरूर देख लेना, उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। रिपोर्ट्स के जरिए एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, तो इस वीडियो को जरूर चेक कर लेना। अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ अगर आप चाहो तो FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। इन दोनों चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बेल आइकन को हिट करने के बाद ऑल जरूर सिलेक्ट कर लेना। तो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। नो डाउट बहुत सारे लोगों के कमेंट्स भी यहाँ पे रहेंगे, सर फिलहाल बाजार में जो चीज़ें चल रही है उससे रिलेटेड भी यहाँ पे वीडियो ज़रूर बनाना, प्लस जो अभी के लेटेस्ट खबरें भी चल रही है बाजार से रिलेटेड वो भी बनाना। बाजार की फिलहाल की जो स्थिति अभी सर आप देख रहे हो इससे रिलेटेड नो डाउट दोस्तों, इससे रिलेटेड जल्द से जल्द अभी वीडियो यहाँ पे आ जाएगा। रशिया यूक्रेन से रिलेटेड बिल्कुल जो अभी खबरें हम लोग को देखने को मिल रही है तो उसका भी फाइनल वीडियो आप लोगों को आज ही यहाँ पे मिल जाएगा, डोंट वरी। बट फिलहाल ये जो खबर भी है ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये फिलहाल की जो ग्लोबली जो भी चीज़ें यहाँ पे चल रही है उसके चलते इन चीज़ों को हम लोग नज़रअंदाज नहीं कर सकते, क्योंकि मार्केट में है तो ये प्लस माइनस वाली चीज़ें हर वक्त इसके पहले भी चलती थी, आज भी फ्यूचर में भी चलेगी। सो दोस्तों, यहाँ पे अभी की जो अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे जो हम लोग इंतजार कर रहे थे किससे रिलेटेड, तो ELECTRIC VEHICLE से रिलेटेड दोस्तों यहाँ पे एक ज़बरदस्त अपडेट हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो वो क्या है, तो दोस्तों हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं बैटरी से रिलेटेड। यस, बैटरी से रिलेटेड एक अपडेट्स हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं एंड वो अपडेट ही मैं आप लोगों को सामने रखूंगा। उसी के साथ साथ कौन से स्टॉक्स आप लोग फोकस में रख सकते हो एंड बैटरी से ही रिलेटेड मेरा पर्सनली फेवरेट कौन सा स्टॉक है जो मुझे अच्छा लगता है यहाँ पे, मैं बहुत बार वैसे तो बोल भी चुका हूँ, बट वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बता दूंगा। सो दोस्तों, यहाँ पे किससे रिलेटेड बातें हैं, तो आप सब लोगों को यहाँ पे पता है कि बजट की अगर मैं बात करूँ, फर्स्ट फेब 2022 में हम लोगों ने देखा था तो गवर्नमेंट ने प्रॉमिस किया था क्या, battery swapping policy for ELECTRIC VEHICLE. So इसके लिए वो इनकरेज यहाँ पे करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा ELECTRIC VEHICLE से रिलेटेड अभी इनकरेज यहाँ पे सरकार करने वाली है। एंड इससे रिलेटेड दोस्तों जो भी अभी तक अपडेट्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिले हैं, आज के दिन भी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट आए वो मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे रखने वाला हूँ। सो पूरा नॉलेज आप लोगों को यहाँ पे मिल जाएगा। एंड जो स्टॉक्स भी है इंपॉर्टेंट उसके ऊपर भी कौन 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 से स्टॉक्स के ऊपर आप लोगों ने फोकस रखना चाहिए वो भी मैं आप लोगों को जरूर यहाँ पे बता दूंगा। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट तो यही है कि बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, बहुत से लोग पूछते भी है सर ये एग्जैक्टली है क्या, तो नाम में ही है दोस्तों। देखिए यहाँ पे वापस लिखना चाहूँगा, battery swapping policy, battery swappage policy, whatever आप बोल सकते हैं जैसे भी। सो बैटरी, बैटरी मतलब आप लोगों को पता ही है, ELECTRIC VEHICLE में जो बैटरी रहती है उसका है, पॉलिसी मतलब उससे रिलेटेड जो चीज़ें रहेगी वो, एंड स्वैपिंग, स्वैपिंग मतलब अदला बदली। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है जो गाड़ी यहाँ पे रहती है, राइट, ELECTRIC VEHICLE की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे सबसे मेन उसका जो हार्ट है इस वक्त का, आप लोगों को पता है उसकी ये बैटरी रहती है ELECTRIC VEHICLE की।
सो, यहाँ पे क्या रहेगा, आप सोच के देख लेना, अगर आप लोग ELECTRIC VEHICLE खरीदते हो तो उसमें सबसे बड़ा चैलेंज क्या है कि बैटरी कभी ना कभी खत्म होती है। सेम लाइक हमारे सेलफोन में भी जो बैटरी कभी ना कभी खत्म हो जाती है तो आप क्या करते हैं, चार्ज कर लेते हैं। सो दोस्तों चार्ज करने के लिए आप लोगों ने देखा होगा, पहले की मैं बात करना चाहूँगा, पुराने समय में थोड़ा चले जाना मोबाइल फ़ोन्स के इसमें, अभी की मैं बात नहीं कर रहा हूँ। अभी तो सुपर चार्जर आ चुके हैं, फास्ट चार्जर आ चुके हैं, अल्ट्रा टर्बो क्या क्या चार्जर्स यहाँ पे आ चुके हैं, आप सब लोगों को पता है, फटाफट फ़ोन चार्ज भी हो जाता है। सो, ये नई टेक्नोलॉजी है, तो आप सब लोगों को पता है। तो ELECTRIC VEHICLE का फिलहाल का चैलेंज यही है कि बैटरी की अगर हम लोग बात करें उसको चार्ज करने के लिए बहुत समय जाने वाला है, ये आप लोगों को भी पता है। एंड आप यहाँ पे अंदाज़ा लगा सकते हो, अगर रास्ते में आप लोग चल रहे हो यहाँ पे, ठीक है, पेट्रोल कितने समय में, पेट्रोल डीजल आप देख सकते हो कितना फटाफट यहाँ पे हो जाता है। सो बैटरी चार्ज करने के लिए अगर बहुत सारी गाड़ियों की भीड़ अगर यहाँ पे ELECTRIC VEHICLE चार्जिंग स्टेशन पे आ जाएगी तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें हो सकती है। नो डाउट ये चैलेंज रहने ही वाले हैं, बट यहाँ पे एक, एक ऐसी चीज़ है जो कि इस चीज़ को रिप्लेस कर सकती है, एंड वो है दोस्तों यही बैटरी स्वैपिंग। मतलब आपकी जो गाड़ी है, राइट, उसके अंदर अगर हम लोग बात करें ऐसी चीज़ें भी यहाँ पे बनाने वाले कि जो बैटरी रहेगी उसको आप लोग बदल भी सकते हैं। एंड ये पॉलिसी उसी से रिलेटेड है। ये पॉलिसी कब से लागू होने वाली है? तो दोस्तों फर्स्ट अप्रैल 2022, यस, ये अभी अभी ख़त्म हो जाएगा। आज के दिन की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो हम लोग बोल सकते हैं मतलब, अ, seventeen, if I am not wrong seventeen है आज, तो गुरुवार की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे तो अभी भी टाइम है, मतलब एक डेढ़ महीना ही बाकी है, हम लोग ऐसा भी बोल सकते हैं। उसके बाद ये सारी चीज़ें हम लोग को धीमे धीमे करके बाजार में लागू होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाली है। सो बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी क्या रहेगी दोस्तों कि ये जो आपकी गाड़ी रहेगी, ठीक है, उसके अंदर की जो बैटरी है अगर ख़त्म होती तो आप उसको अदला बदली भी कर सकते हैं, ये निकाल कर आप दूसरी बैटरी भी लगा सकते हो। तो ये कहाँ पे मिलेगी? जो ELECTRIC VEHICLE जहाँ पे चार्ज होता है वहीं पे आप लोगों को बैटरी स्टेशंस भी मिलेंगे। नो डाउट ये बहुत ही ज़्यादा चैलेंजिंग पार्ट है, हम लोग कह सकते हैं इस तरीके के बैटरीज ऐसे यहाँ पे रखने पड़ेंगे, इतने बड़े-बड़े बैटरीज रखने पड़ेंगे। नो डाउट इसके साइज़ आगे जाके टेक्नोलॉजी इवॉल्व हो जाएगी तो धीमे-धीमे कम भी यहाँ पे होने वाले। बट इनिशियल स्टेज में एक बहुत बड़ा चैलेंज है कि इतना सारा बैटरियों का भंडार भी उनको यहाँ पे रखना पड़ेगा। बट ये एक बहुत ही अच्छा विकल्प है कि एक बैटरी खत्म हो गई, फटाफट दूसरी बैटरी यहाँ पे गाड़ी में लगा देंगे तो आप लोगों को ज़्यादा टाइम लगेगा भी नहीं, एंड बैटरी यहाँ पे चेंज भी हो गया, आपका काम भी हो गया, फटाफट सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग को यहाँ पे मैनेज होते हुए देखने को मिल जाएगी। इनिशियल स्टेज में सुनने के लिए प्रैक्टिकली बहुत ही डिफिकल्ट लगता है, बट आगे जाके दोस्तों इन सारी चीज़ों के ऊपर धीमे-धीमे करके हम लोग को सॉल्यूशन देखने को मिलेगा। क्यों इसके पीछे का रीज़न ऐसा है? क्योंकि पूरी दुनिया दोस्तों अभी इसी से रिलेटेड काम कर रही है। अगर मैं वैक्सीन की बात करूँ, कोविड से रिलेटेड, आप लोगों ने सुना होगा कि एक वैक्सीन फाइंड करने के लिए बहुत सारे, मतलब एटलीस्ट एक डिकेड लगता है, मतलब 10 साल तो लगते ही लगते। तो इस वक्त कोविड की वैक्सीन कैसे आ गई? क्योंकि पूरी दुनिया उसके पीछे लगी थी उसको फाइंड करने के लिए। किसी ने एक ने मिस्टेक की तो उसके रिसर्च पेपर से रिलेटेड बाकी लोगों को मदद मिली, तो ऐसे करके फटाफट ये चीज़ें यहाँ पे डेवलप हुई। एंड आप देख सकते हो अभी वैक्सीन के कारण अभी कोरोना तो ऑलमोस्ट अभी खत्म होती है, ये 2022 में सब कुछ खत्म हो जाएगा। सो होप सो हम लोग ऐसा बोल सकते हैं, चाइना के ऊपर भरोसा नहीं, बट ठीक है चलो मान के चलते हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो सेम चीज़ ELECTRIC VEHICLE में भी शुरुआत में ऐसी तकलीफ होने वाली है, बट आगे जाके सारी चीज़ें हम लोग को प्रैक्टिकली होते हुए देखने को मिलने वाली है।
सो दोस्तों, ये जो बैटरी स्वैपेज पॉलिसी जितने जल्द से जल्द आएगी तो हम लोग कह सकते हैं, बताया जा रहा है कि गाड़ी का प्राइस बहुत ही ड्रास्टिकली गिर मतलब यहाँ पे कम हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि आप सब लोगों को पता है जो जितनी भी गाड़ी के जो कॉस्ट रहने वाले उसमें से थर्टी परसेंट तो ELECTRIC VEHICLE जो बैटरी है, आप बोल सकते हो लगभग लगभग फिफ्टी परसेंट भी बोल सकते हो कि बैटरी का ही कॉस्ट ज़्यादा देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो स्वैपेज पॉलिसी जैसी या सारी टेक्नोलॉजी हम लोगों को अगर देखने को मिली, आप बिना बैटरी के भी मतलब आप गाड़ी चाहे तो यहाँ पे खरीद सकते हो और उसको अदला बदला करके भी यहाँ पे इसका इस्तेमाल कर सकते हो। अभी नो डाउट इसमें भी बहुत सारे चैलेंजेस है। ऐसा क्यों चैलेंजेस? क्योंकि आप लोगों को पता है हर किसी के बैटरी का जो शेप रहेगा, साइज़ रहेगा, राइट। ELECTRIC VEHICLE की अगर हम लोग बात करें जो चार्जिंग से रिलेटेड अलग अलग जो प्लग्स भी रहते हैं, बहुत सारी चीज़ें डिफरेंट डिफरेंट रहेगी, तो उसके ऊपर भी एक यूनिफॉर्म यहाँ पे चीज़ सॉल्यूशन फाइंड करने की कोशिश यहाँ पे की जा रही है। बट हम कह सकते हैं बैटरी स्वैपेज पॉलिसी हम लोग को फिलहाल यहाँ पे सारी चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो दोस्तों, हम लोग ओवरऑल अगर हम लोग बात करें इसके तीन बेनिफिट्स यहाँ पे मिलेंगे, सबसे तीन से चार आप बोल सकते हैं। सबसे पहले तो टाइम सेव होगा। सेकंड अगर हम लोग बात करें जो बैटरी का मेंटेनेंस रहेगा वो करने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं पड़ेगी ओनर की अगर मैं बात करूँ तो। तीसरा, फटाफट यहाँ पे स्विच हो सकता है, जैसे कि हम लोगों ने देखा टाइम से रिलेटेड जैसे मैंने आपको बताया था। तो थर्ड पॉइंट अगर नया मैं बता दूँ तो दोस्तों आप इसको भाड़े के ऊपर भी ले सकते हो, रेंट के ऊपर आप चाहो तो ऐसा भी कर सकते हो, इसके भी यहाँ पे प्रावधान यहाँ पे लिया जाएगा। एंड फोर्थ अगर हम लोग यहाँ पे आखिरी की बात करें तो आप लोगों को जैसे पता है कि सबसे मेन चीज़ जितने भी ये गाड़ी है उनके दाम हम लोग को ड्रास्टिकली कम होते हुए देखने को मिलेंगे, तो बहुत ही अट्रैक्टिव प्राइस के ऊपर आप लोगों को ELECTRIC VEHICLE यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। मैं अगेन कह रहा हूँ दोस्तों, नो डाउट आप लोगों के बहुत सारे सवाल रहेंगे, सो उसके ऊपर ज़रूर ये काम करने की कोशिश यहाँ पे चल रही है, कोई फाइनल चीज़ नहीं है, धीमे धीमे करके आगे यहाँ पे ज़रूर आएगी। सो दोस्तों ये फिलहाल हम लोग को अच्छी बातें देखने को मिल रही है, बट आप लोगों को पता है मैं सिर्फ अच्छी बातें नहीं, मैं बुरी बातें भी ज़रूर बताता हूँ। सो बुरी बातें क्या है, देखिए सरकार ने यहाँ पे अच्छी बातें तो ज़रूर कही है, battery swappage policy, electric vehicle से रिलेटेड जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर ये वो सबको वो सपोर्ट करेंगे, बट ऐसी कुछ चीज़ें हैं दोस्तों जो कि मतलब उनके एक्शन की ओर से देखने को नहीं मिली, खास करके बजट में। अभी जो बजट हम लोग को देखने को मिला था इसमें तीन पॉइंट मिसिंग थे कि अगर आप इतना ज़बरदस्त सपोर्ट कर रहे हो तो ये तीन पॉइंट यहाँ पे एक्सपेक्टेशन किए जा रहे थे। उसमें से पहला पॉइंट की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो जो हम लोग को फेम टू जो सब्सिडरी देखने को मिल रही थी ELECTRIC VEHICLE से रिलेटेड, तो उसका एक्सटेंड एक्सटेंशन होना चाहिए था, तो वो हम लोगों को देखने को यहाँ पे नहीं मिला था। तो ये एक बहुत ही बड़ा डिसअपॉइंटमेंट वाला पॉइंट हम लोग को देखने को मिला था कि अगर आप EV को सपोर्ट कर रहे हो तो थोड़ा सा एक्सटेंशन दे देते, ये जो फेम टू सब्सिडरी की अगर हम लोग बात करें वो तो होते हुए देखने को नहीं मिला। सेकंड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ कि बायर एंड मैन्युफैक्चरर, राइट, जो बनाएगा एंड जो खरीदेगा उसको एनकरेज करने के लिए कोई भी ऐसा बजट में अनाउंसमेंट भी नहीं था। ELECTRIC VEHICLE बैटरी से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें, आप लोगों ने देखा होगा कुछ भी नहीं था। सो ये भी एक डिसअपॉइंटमेंट वाली बात है। एंड तीसरी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, एक और बजट में ही डिसअपॉइंटमेंट वाली बात हुई थी, या फिर आप आगे भी बोल सकते हो कि जीएसटी, यस, अगर गाड़ियाँ इतनी महंगी है, जीएसटी भी अगर आप देखोगे इसके ऊपर लग्जरी है, नो डाउट अट्ठाईस परसेंट आता है गाड़ियों के ऊपर, उससे रिलेटेड पार्ट्स के ऊपर। सो अगर गाड़ियों का दाम कम करना है तो गाड़ियों वालों ने भी रिक्वेस्ट किया था कि आप अट्ठाईस परसेंट इतना जीएसटी मत लेना, क्योंकि ये ऑलरेडी हेवी कॉस्ट यहाँ पे लगता है तो यहाँ पे किसी को तो कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, बट फिलहाल तो सरकार ने तो ऐसा कुछ यहाँ पे किया नहीं है। अभी भी 28% तक ही हम लोग को ये टैक्स यहाँ पे लगते हुए देखने को मिल रहा है। सो ये भी कुछ चैलेंजेस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। सो ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों, बैटरी स्वैपेज पॉलिसी से रिलेटेड सारी चीज़ें हम लोग को इंट्रोड्यूस होते हुए देखने को मिली है। फर्स्ट अप्रैल बाईस से सारी चीज़ें हम लोग को धीमे धीमे स्टार्ट होते हुए देखने को यहाँ पे जरूर मिलेगी। हम एक्सपेक्ट करेंगे जो ELECTRIC VEHICLE के अभी के जो दाम है वो अभी धीमे धीमे करके हम लोग को कम होते हुए देखने को जरूर मिलेंगे। बहुत सारे चैलेंजेस है नो डाउट, बट एक एक चैलेंज को यहाँ पे सॉर्ट आउट करके आगे बढ़ने की कोशिश यहाँ पे ज़रूर की जाएगी। सो दोस्तों, जैसे मैंने बात की तो बैटरी से रिलेटेड आप लोगों को बहुत सारे स्टॉक्स मिल जाएंगे, जैसे कि एक्साइड है, अमर राजा बैटरी है, एवर रेडी है, एच बी एल पावर है, बहुत सारे स्टॉक्स है यहाँ पे, राइट। बट सबसे मेन अगर मुझे कोई अच्छा स्टॉक यहाँ पे लगता है तो जिसका जिक्र मैंने बहुत बार किया है दोस्तों, वो है टाटा केमिकल। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बट मैं आपको कहना चाहूँगा अगर आप इसको कॉपी करोगे आप पछता सकते हो। क्यों पछता सकते हो? ये स्टॉक हर किसी के बस की बात नहीं है। इसके चार्ट पैटर्न को मैंने इतनी बार आप लोगों को दिखाया है कि इतना बड़ा बड़ा करेक्शन दिखाता है कि आधे लोग भाग ही जाते हैं। सो इसलिए ब्लाइंडली ऐसी कोई चीज़ यहाँ पे नहीं करनी है। आप देख सकते हैं इसके वेबसाइट के ऊपर अगर आप विजिट करोगे, मैं थोड़ा सा टाटा केमिकल के ऊपर ये देखिए, our brands Lithium-ion battery से रिलेटेड भी ये लोग काम करते हैं। आप ज़रूर इनके वेबसाइट के ऊपर विजिट कर लेना। आपको क्या क्या ये चीज़ें, केमिकल का इनका बिजनेस ऑलरेडी वर्क कर रहा था। देखिए ये बाकी की चीज़ें हैं ना, ये देखो ये केमिकल का बिजनेस इनका चलता ही था पहले से ही, बट अभी यहाँ पे क्या होने वाला है कि इनको एक नया सेगमेंट यहाँ पे मिल चुका है ELECTRIC VEHICLE से रिलेटेड। तो Lithium-ion batteries मतलब गाड़ी भी इनकी, पावर भी इनका, इंफ्रास्ट्रक्चर भी इनका एंड बैटरी भी इनकी। तो इसलिए टाटा केमिकल एक रिस्की स्टॉक है यहाँ पे, नो डाउट। मैंने, मेरी बाइंग पुरानी है इसलिए मुझे फ़ायदा यहाँ पे हो रहा है, हम ऐसा भी बोल सकते हैं। सो ब्लाइंडली कॉपी यहाँ पे आप लोगों ने करना नहीं चाहिए। और जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, ये देखिए इसका चार्ट पैटर्न आप देख सकते हैं किस तरीके से गिरावटें देखने को मिल रही है। यहाँ से भी हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है, ये वाली भी गिरावट है, ये वाली भी गिरावट है, यहाँ पे भी गिरावट है, यहाँ पे भी आप देख सकते हो, ये देख सकते हो। सो ये बहुत ही ज़्यादा डीप हम लोग को जाते हुए देखने को मिलता है। तो ये भी एक वार्निंग आप लोगों को पता है यहाँ पे होनी चाहिए, वरना स्टॉक अपनी जगह पे बिल्कुल सही है। ये निवेश करने से पहले आप लोगों ने सोचना चाहिए। मैं, मेरा ये कोई डायरेक्ट रिकमेंडेशन यहाँ पे नहीं है, आप किसी भी कंपनी के साथ यहाँ पे जा सकते हो। बट इतना मैं कह सकता हूँ, अगर आप ELECTRIC VEHICLE, clean energy, green energy किसी में भी अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो दोस्तों, प्लीज़ यहाँ पे 2025-26 तक का छोटा टारगेट, बहुत लंबा टारगेट लेकर चलो, तभी जाके बहुत बड़ा पैसा बनेगा, राइट। अगर एक दो महीने में ही अगर करोड़ों बन जाते तो हर कोई कमा लेता, राइट। सो ऐसा बिल्कुल भी यहाँ पे करना नहीं है। सो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को टॉपिक यहाँ पे पसंद आया होगा। एंड जैसे मैंने कहा, नो डाउट आज के दिन भी बाजार में जो भी हम लोग को इतनी सारी हलचलें देखने को मिले उसके ऊपर भी आप लोगों को अभी वीडियो यहाँ पे थोड़ी देर बाद यहाँ पे मिल जाएगा। अगर किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया है एंड अगर अभी तक डीमैट अकाउंट अगर आपने ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएगी। जरूर डीमैट अकाउंट आप चाहो तो लिंक के थ्रू ओपन कर सकते हो। अगर लिंक के थ्रू ओपन करते हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना, आपका नाम लिख लेना और कौन सा डीमैट अकाउंट ओपन किया वो भी बता देना। सो मैं आप लोगों को जो बेसिक 25 वीडियो की लिस्ट रहेगी मेरी तरफ से Stock Market से रिलेटेड अगर आपको पता होना चाहिए वो फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दूंगा। सो वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।